हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फ्रेंड स्टडी सर्किल चैनल में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे UPSSSC के आने वाले रिजल्ट की। और जैसा कि आपको पता ही है कि अभी हाल ही में कुछ ही घंटे पहले, यानी कि मैक्सिमम एक घंटे हुए होंगे, जो रिजल्ट है फॉरेस्ट गार्ड का डीवी के लिए ये जारी कर दिया गया है। और कौन से रिजल्ट अब आएंगे UPSSSC से, इसके बारे में बात होगी। बहुत ज़्यादा आपका समय नहीं लेंगे, वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा जो भी आपके मन में सवाल होंगे। पहले बात कर लेते हैं LOWER PCS की। तो दोस्तों LOWER PCS के 900 प्लस पोस्ट आने वाले हैं और ये कब तक आएगा इसके बारे में अभी सटीक अपडेट नहीं है, लेकिन ये मानकर चलिए कि LOWER PCS आपको 2024 में भर्ती देखने को मिलने वाली है। यदि आप LOWER PCS की तैयारी करते हैं और कर रहे हैं तो आप लोग तैयारी करते रहिए और पेट 2023 के माध्यम से ये भर्ती पूरी संभावना है कि आपको देखने को मिल सकती है। 900 से ज़्यादा पोस्ट आपको देखने को मिलेंगे। इसके साथ ही लेखपाल की भर्ती बहुत जल्द ही जारी होने वाली है, इसके नोटिफिकेशन, और ये भी 4000 प्लस पोस्ट ही है। बताया जा रहा है कि लगभग 4700 के आसपास में है, लेकिन देखिए कहाँ तक पोस्ट है, जब तक ऑफिशियल नोटिस नहीं जारी हो जाता तब तक ये मानकर चलिए कि इसी के इर्द गिर्द में रहने वाले हैं। इसके साथ ही बात कर लेते हैं कि UPSSSC से कौन से रिजल्ट अब आने वाले हैं। जैसा कि फॉरेस्ट गार्ड का रिजल्ट अभी जारी हुआ है, अब इसके बाद जो रिजल्ट होगा वो ITI अनुदेशक का रिजल्ट जो है जारी होने वाला है। और इसके साथ ही दोस्तों मैं आप लोग को बता देना चाहता हूं, जेई का फाइनल रिजल्ट और बीडीओ 2018 का जो है फाइनल रिजल्ट भी आप लोग को बहुत ही कम समय में, यानी मानकर चलिए कि मैक्सिमम 15 से 20 दिन के अंदर आप लोगों को देखने को मिलने वाले हैं। तो जो भी स्टूडेंट वेट कर रहे हैं जेई 2018 बीडीओ 2018 की, तो मानकर चलिए कि पहले जो रिजल्ट आएगा वो जेई 2018 आएगा, उसके बाद बीडीओ का रिजल्ट आप लोग को देखने वाले हैं। इन दो रिजल्ट के बाद आपको कंबाइंड टेक्नीशियन 2016 का रिजल्ट देखने की उम्मीद बना लीजिए कि ये रिजल्ट आप देख सकते हैं। और डीवी के लिए जो रिजल्ट आएगा वो ITI instructor का रिजल्ट आने वाला है, क्योंकि फॉरेस्ट गार्ड का आ चुका है तो अब इसके बाद उसका रिजल्ट आएगा। बात करते हैं यूपीपी री एग्ज़ाम की। तो दोस्तों जैसा कि अपडेट है कि अगस्त माह में ये जो है एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा और जुलाई लास्ट तक जो भी सेंटर की अपडेट है वो मिल जाएगी यूपी भर्ती बोर्ड को, और आपका एग्ज़ाम जो है अगस्त माह में करवाया जाएगा। आपको होम डिस्ट्रिक्ट जो है मिलने वाले नहीं है, थोड़ा दूर दराज आपको मिलेंगे। और ये जो एग्ज़ाम है 4 पालियों से अधिक पालियों में भी ये कंडक्ट करवाए जा सकते हैं। इसके बाद जो एग्ज़ाम होगा आपको पता ही है कि ASI, account, लिपिक और कॉन्फिडेंशियल वाले जो पोस्ट आए थे, कंप्यूटर ऑपरेटर के जो पोस्ट आए हैं, इसके बाद यूपीपी का जो पेपर हो जाएगा, यानी कांस्टेबल का भर्ती का पेपर हो जाएगा, तो इसके बाद इन सब के जो है पेपर करवाए जाएंगे। मान के चलिए कि 1-1.5 महीने के अंतर्गत ही एग्ज़ाम कंडक्ट करवा लिए जाएंगे। तो यदि अगस्त में यूपीपी का एग्ज़ाम होता है तो सितंबर लास्ट तक मानकर चलिए कि ASI के और ये कॉन्फिडेंशियल वाले जो स्टेनो पोस्ट हैं इनके एग्ज़ाम कंडक्ट करवा लिए जाएंगे।
मुख्य सेविका के लिए छात्राएं जो हैं लखनऊ स्थित जनता दरबार में गई थीं और हर बार की तरह जैसा कि आश्वासन दिया जाता है तो फिर आश्वासन ही देकर छात्राओं को वापस कर दिया गया है। और लेखपाल नियुक्ति के लिए जो छात्र हैं वो राजस्व परिषद लखनऊ में अपना धरना प्रदर्शन जारी किए थे और अपनी नियुक्ति यानी नियुक्ति की मांग को लेकर वहाँ पे धरना प्रदर्शन किए हैं। देखिए क्या पॉजिटिव रिजल्ट आता है, कब तक इन लोग का ज्वाइनिंग हो जाता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Take care, bye bye.